Hello everyone, I am Sonal Tanwar, your educator. Welcome back to my channel, The Hindu NC Classes. मैं Sonal Tanwar आप सभी की एजुकेटर आप सभी का स्वागत करती हूँ The Hindu NC classes में, जहाँ पे हम The Hindu newspaper के इम्पोर्टेंट आर्टिकल्स और Current Affairs कवर करते हैं। और आज हम लोग 15 सितंबर के कुछ इम्पोर्टेंट आर्टिकल्स कवर करने वाले हैं। मेरे पास काफ़ी सारी क्वेरीज आई और उन सभी क्वेरीज में से जो कॉमन क्वेरी थी वो ये थी कि मैम हमें The Hindu newspaper में से आर्टिकल्स को कैसे एक्सट्रैक्ट करना है, यानी कि हम न्यूज़ को कैसे एक्सट्रैक्ट करें कि वो एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, UPSC CSE के सिलेबस के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है या नहीं, और उस आर्टिकल में से हमें क्या चीज़ें पढ़ने की ज़रूरत है, कौन-कौन से आर्टिकल्स हमें छोड़ देने चाहिए, कौन से आर्टिकल्स ऐसे हैं जो सिलेबस के पॉइंट से रिलेवेंट नहीं है। तो बच्चों को काफ़ी ये डाउट आता है कि न्यूज़पेपर रीडिंग तो वो कर लेते हैं, लेकिन उन्हें ये नहीं मालूम होता कि एग्ज़ाम के पॉइंट से, सिलेबस के पॉइंट से कौन-कौन से आर्टिकल्स, कौन से टॉपिक्स, कौन सी न्यूज़ रेलेवेंट है और कौन सी न्यूज़ रेलेवेंट नहीं है। तो इन सभी चीज़ों का डाउट आज मैं आपको क्लियर करने वाली हूँ। न्यूज़पेपर रीडिंग को स्टार्ट करने से पहले आपको सिलेबस अच्छे से पता होना चाहिए कि आपके सिलेबस में क्या-क्या टॉपिक्स कवर होने वाले हैं। अगर आपको टॉपिक्स के बारे में पता होगा तो आपको आसानी होगी न्यूज़ को एक्सट्रैक्ट करने में। तो मेरा पहला सजेशन सभी को यही होगा कि अच्छे से सिलेबस को एक बार पढ़ें, एक बार नहीं दो तीन बार, चार बार अच्छे से पढ़ें जब तक वो आपके दिमाग में छप ना जाए। फिर उसके बाद हम न्यूज़पेपर रीडिंग को स्टार्ट करते हैं। तो अब कर लेते हैं अपनी क्लास को स्टार्ट बिना किसी देरी के साथ। यहाँ पर आपको फर्स्ट आर्टिकल दिख रहा होगा। यहाँ पर आपको मॉनसून सेशन के बारे में पढ़ना है, तो ये आपके लिए जीएस पेपर 2 से रिलेवेंट न्यूज़ हो जाती है। आपको पता होना चाहिए पार्लियामेंट में कितने सेशंस होते हैं। पहला होता है बजट सेशन, दूसरा होता है मॉनसून सेशन और तीसरा होता है विंटर सेशन। तो ये तीन पार्लियामेंट के सेशंस होते हैं, इन तीनों ही के बारे में आपको पढ़ना है। इसके बाद यहाँ पर इसी न्यूज़ में नीचे आपको मिल जाएगा क्वेश्चन आवर। यहाँ पर आपको क्वेश्चन आवर के बारे में पढ़ना है। क्या होता है क्वेश्चन आवर और पार्लियामेंट की, यानी कि अगर मैं पार्लियामेंट बोलूँ तो लोकसभा और राज्यसभा दोनों ही की प्रोसीडिंग्स का टाइमिंग का आपको पता होना चाहिए कि लोकसभा में प्रोसीडिंग्स कितने बजे से कितने बजे तक स्टार्ट होती है और सेम एज राज्यसभा। क्या होता है ज़ीरो आवर, यहाँ पर आपको ज़ीरो आवर के बारे में भी पढ़ना है।
उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे लेफ्ट साइड में एक न्यूज़ मिल जाएगी, centre opposes move to recognise same sex unions. यहाँ पर आपको सेक्शन 377 के बारे में पढ़ना होगा। ये एलजीबीटी कम्युनिटी से रिलेटेड सेक्शन है, इसके बारे में आपको पढ़ना है। ये आपके जीएस पेपर 2 से रेलेवेंट है। उसके बाद आपको नीचे यहाँ पर राइट साइड में एक न्यूज़ मिल जाएगी, Umar Khalid remanded in 10 day police custody in Delhi riot case. यहाँ पर आपको यूएपीए के बारे में पढ़ना है, यानी कि अनलॉफुल एक्टिविटी प्रिवेंशन एक्ट। ये भी आपके जीएस पेपर 2 से रेलेवेंट है। और पेज नंबर 1 पे इतनी ही न्यूज़ है। Now let's move to page number 2। Let's see if there any news relevant for syllabus और नॉट। यहाँ पर आपको नीचे एक न्यूज़ मिल जाएगी लेफ्ट साइड में, NGT ask CPCB to come up with SOP for eateries on highway. तो यहाँ पर आपको सीपीसीबी के बारे में पढ़ना है, प्लस आपको एनजीटी के बारे में पढ़ना है। ये दोनों ही बॉडीज़ पॉल्यूशन कंट्रोल के लिए काम करती है। जो सीपीसीबी है वो पॉल्यूशन कंट्रोल के लिए काम करती है और जो एनजीटी है वो इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन के लिए काम करती है। तो ये आपके जीएस पेपर 3 से रिलेवेंट हो जाता है इन्वायरमेंट के पॉइंट से। इसके अलावा आपको नीचे यहाँ पर राइट हैंड साइड में एक न्यूज़ मिल जाएगी, hashtag me too targeted to hold allegations against Akbar. यहाँ पर आपको मी टू के बारे में पता होना चाहिए, ये आपके इंटरव्यू में आपसे पूछा जा सकता है। तो ये प्रीलिम्स या मेंस के लिए इम्पोर्टेंट इतना नहीं है, लेकिन ये आपके इंटरव्यू के लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो सेकंड पेज पर उतनी ही न्यूज़ थी। अब हम देखते हैं थर्ड पेज पर, 30% recovered COVID nineteen patient, no this is not important. COVID nineteen में पेशेंट्स की कितनी रिकवरी हो रही है, कितने केसेस आ रहे हैं, ये हमारे लिए इम्पोर्टेंट नहीं है। Kasturba hospital nurses, no this is also not important. BJP, no, किसी भी पार्टी से related news is not important. यहाँ पर आपको नीचे एक न्यूज़ मिल जाएगी, AAP alleges corruption in procurement of equipment. किसी भी पार्टी से रिलेटेड न्यूज़ कि कौन सी पार्टी ने किसको अब्यूज़ किया, क्या एलिगेशंस लगाए, कि कौन सी पार्टी ने कितना करप्शन किया, ये हमारे लिए इम्पोर्टेंट नहीं है। But the concept of corruption is important for your GS paper 4। GS paper 4 is your ethics, और एथिक्स में आपको करप्शन से रिलेटेड क्वेश्चंस बन जाते हैं। तो यहाँ पर आपको करप्शन के बारे में पढ़ना इम्पोर्टेंट हो जाता है।
तो थर्ड पेज पर इतना ही। Now let's move to page number 4। Page number 4 पर भी ऐसी कोई खास न्यूज़ नहीं है, I think no. Page number 4 पर भी ऐसी कोई खास न्यूज़ नहीं है। Now let's see page number 5। Oxygen shortage, Maharashtra move to ensure, no, this is not important. Kangana Ranaut calls for POK, no. Thai women held for killing, no. किसी भी किलिंग या किसी भी ऐसे केस से रिलेटेड हमें सिलेबस में नहीं पढ़ना होता। Now page number 4 and page number, uh, sorry, page number 6 and page number 7 is your editorial. ये आपको सिर्फ रीड करना होता है। ये आपके जो आपका, अ, थिंकिंग प्रोसेस है, आपको जो किसी भी टॉपिक से रिलेटेड नेगेटिव्स और पॉजिटिव पॉइंट्स यानी कि प्रोज एंड कॉन्स को आपको बताता है। तो एक न्यूट्रल माइंड आपका क्रिएट करता है एडिटोरियल। इसको आपको सिर्फ रीड करना होता है, एडिटोरियल के नोट्स नहीं बनाए जाते। तो now let's move to page number 8। Page number 8 पे आपको सेंटर में एक न्यूज़ मिल जाएगी, Karnataka to seek nod for Mekedatu project. यहाँ पर आपको मेकेदातु रिजर्वायर के बारे में पढ़ना है और आपको मेकेदातु प्रोजेक्ट के बारे में पढ़ना भी इम्पोर्टेंट हो जाता है। ये आपके जीएस पेपर 2 और जीएस पेपर 3 से रिलेटेड है। जीएस पेपर 2 से इसलिए क्योंकि यहाँ पर गवर्नेंस आ जाता है और जीएस पेपर 3 इसलिए क्योंकि यहाँ पर रिजर्वायर की बात हो रही है, तो ये आपके ज्योग्राफी के पॉइंट ऑफ व्यू से, इन्वायरमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से ये आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है। इसी के राइट हैंड साइड पर आपको एक न्यूज़ देखने को मिलेगी, सेंटर इज इम्पोजिंग हिंदी दिवस। ये आपके जीएस पेपर 2 से रिलेटेड है बिकॉज यहाँ पर सेंटर और स्टेट का रिलेशन आ गया है, प्लस जो हिंदी दिवस है वो आपके कॉन्स्टिट्यूशन में भी मेंशन्ड है, इसलिए ये आपके जीएस पेपर 2 से रिलेटेड हो जाता है। यहाँ पर आर्टिकल को आप पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा हिंदी दिवस कब मनाया जाता है। Now there is a news at the bottom of the page. यहाँ पर आपको एक न्यूज़ मिल जाएगी, concern as water leaks from Kondapochamma reservoir. यहाँ पर आपको इस कोंडापोचम रिजर्वायर के बारे में पढ़ना इम्पोर्टेंट हो जाता है। यहाँ पर आपको ये जीएस पेपर 2 और जीएस पेपर 3 से रेलेवेंट न्यूज़ मिल जाएगी। GS paper 2 again about governance and GS paper 3 about environment.
तो पेज नंबर एट पर इतनी ही न्यूज़ थी। अब हम पेज नंबर नाइन पर देख लेते हैं। Monsoon session kicks off no, ये हमने पेज नंबर वन पर ही पढ़ लिया था। क्वेश्चन आवर ये भी हमने पढ़ लिया था। स्ट्राइक प्रोटेस्ट नो, किसी भी स्ट्राइक और प्रोटेस्ट से रिलेटेड न्यूज़ हमें नहीं पढ़नी होती। हरिवंश री इलेक्टेड नो, यहाँ पर जीरो आवर के बारे में दिया हुआ है। मैंने आपको पेज नंबर वन पर ही क्वेश्चन आवर के साथ में ही बता दिया था कि आपको जीरो आवर भी पढ़ना है। तो पेज नंबर नाइन पर भी इतनी कुछ खास हमें न्यूज़ नहीं मिली। पेज नंबर टेन पर देखते हैं। भूषण पेज फाइन नो, यहाँ पर आपको कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के बारे में पढ़ना है। कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के बारे में ये आपके जीएस पेपर टू से रिलेटेड न्यूज़ हो जाती है। Now let's move forward. No, nothing is important. यहाँ पर फिर भी फिर से यहाँ पर हिंदी की बात हो रही है, स्टेट और सेंटर के बीच में रिलेशन की बात हो रही है। ये आपके जीएस पेपर टू से रिलेवेंट है। आपको आर्टिकल में ये पढ़ना है कि कैसे सेंटर हिंदी को स्टेट्स के ऊपर इम्पोज करने की बात कर रहे हैं। जैसा कि हमने पहले पिछले पेज नंबर टू में, I think page number two में हमने पढ़ा था कि हिंदी दिवस को हम पर इम्पोज किया जा रहा है, तो उससे ही रिलेटेड ये न्यूज़ है। यहाँ पर आपको मराठा कोटा के बारे में पढ़ना है, आपको रिजर्वेशन के बारे में पढ़ना है। ये आपके जीएस पेपर टू से रिलेवेंट हो जाता है। तो पेज नंबर टेन पे इतना ही। Now let's move to page number eleven. No, the first news is not important. Budgetary allocation for development in J and K, no. यहाँ पर ये आपका एडवर्टीजमेंट पेज है। Again the showcase is not important. World की न्यूज़ इज़ इम्पोर्टेंट क्योंकि ये आपका इंडिया और, अ, इंटरनेशनल रिलेशन से रिलेटेड यहाँ पर न्यूज़ आपको मिल जाती है। देख लेते हैं कोई अच्छी सी न्यूज़ यहाँ पर अगर मिले तो। यहाँ पर आपको Afghan government presses Taliban for truce, इसके बारे में आपको यहाँ पर पढ़ना है। यहाँ पर आपको इंडिया अफगान रिलेशंस के बारे में आपको पढ़ना होगा। ये आपके जीएस पेपर टू से रिलेवेंट, अ, रिलेटेड है।
यहाँ पर नीचे आपको एक न्यूज़ मिल जाएगी, what's next for Palestine after UAE Bahrain deal with Israel. यहाँ पर आपको इजराइल पैलेस्टीन के बारे में पढ़ना है, कहाँ पर लोकेटेड है पैलेस्टीन और उसके कुछ ज्योग्राफिकल सिग्निफिकेंसेस के बारे में आपको पढ़ना होगा। ये आपके जीएस पेपर 2 से इम्पोर्टेंट हो जाता है। और यहाँ पर आपको इंडिया और इजराइल, इंडिया प्लस इजराइल के रिलेशंस के बारे में आपको पढ़ना होगा। पैलेस्टीन की ज्योग्राफिकल लोकेशन आपके प्रीलिम्स के लिए इम्पोर्टेंट है और इंडिया और इजराइल के रिलेशनशिप्स आपको जीएस पेपर 2 के लिए इम्पोर्टेंट रहेंगे। तो अब हम नेक्स्ट पेज की तरफ मूव करते हैं। यहाँ पर आपको राइट हैंड साइड पर एक न्यूज़ मिल जाएगी, GST compensation due to states is 1.51 lakh crore. यहाँ पर आपको जीएसटी के बारे में पढ़ना है। ये आपका जीएस पेपर 3 से रिलेवेंट न्यूज़ है, दैट इज इकोनॉमी। इसी के साथ में आपको एक और न्यूज़ मिल जाएगी, government looks to spend 2.35 lakh crore more. यहाँ पर आपको एमजी नरेगा के बारे में पढ़ना इम्पोर्टेंट हो जाता है। एमजी नरेगा ये आपके GS paper 2 plus GS paper 3 से रिलेवेंट न्यूज़ है। Now let's move forward. और तो इस पेज में कुछ खास ऐसी न्यूज़ है नहीं। स्पोर्ट्स का सेक्शन हमारे लिए इम्पोर्टेंट नहीं होता है। सिलेबस के पॉइंट से हमारे लिए स्पोर्ट्स का सेक्शन इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन स्पोर्ट्स से रिलेटेड जो अवार्ड्स होते हैं वो हमारे लिए जानना इम्पोर्टेंट हो जाता है, खासकर इंडियन अवार्ड्स। इंडियन अवार्ड्स के बारे में आपको प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है। और स्पोर्ट्स के सेक्शन में आपको कभी-कभी बायोडाइवर्सिटी या इन्वायरमेंट से रिलेटेड कोई आर्टिकल्स मिल जाता है। तो देख लेते हैं आज ऐसा कोई आर्टिकल है या नहीं। तो आज तो कोई ऐसा बायोडाइवर्सिटी से रिलेटेड आर्टिकल नहीं है। तो ये मैंने बताया आपको The Hindu newspaper में से कैसे न्यूज़ को एक्सट्रैक्ट करना है, कैसे आपको उन आर्टिकल्स में से ये जानना है कौन-कौन से टॉपिक्स हमें पढ़ने हैं, कौन-कौन से आर्टिकल्स हमारे लिए सिग्निफिकेंट है, कौन-कौन से आर्टिकल्स को हमें नेग्लेक्ट करना है। आपको अच्छे से सिलेबस को पढ़ना बहुत ज़रूरी है। अगर आप अच्छे से सिलेबस को पढ़ेंगे तभी आपको पता चलेगा कि आपके लिए कौन सा आर्टिकल कितना इम्पोर्टेंट है। तो आज हमने जाना कि कैसे प्रीलिम्स के लिए, मेंस के लिए और इंटरव्यू के लिए आपको न्यूज़पेपर रीडिंग करनी होगी।
So that is all for today. I hope you liked my class. If you really liked my class then please do subscribe my channel और बाकी बच्चों तक भी मेरा चैनल शेयर कर दें ताकि उन तक भी मैं अपने चैनल के बेनिफिट्स पहुंचा सकूं। अगर आपको कोई भी डाउट क्वेरी है आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। इसके अलावा आप मुझसे मेरे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज पर भी कनेक्ट हो सकते हैं। आपको क्लासेस की सारी पीडीएफ्स मेरे telegram चैनल पर मिल जाएगी। आपको मेरे telegram चैनल पर इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशंस भी प्रोवाइड होते रहेंगे। सभी चीज़ों के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। So that is all for today. Thank you so much and have a nice day.